तो मुझे क्या करना चाहिए? अगर मुझे ग्रहणशील बनना है तो मुझे क्या करना चाहिए? ये क्या चीज़ है जो किसी की ग्रहणशीलता कम करती है? इतना है कि अगर आप किसी चीज़ पर बहुत सारी चीज़ों की परत चढ़ा लेते हैं तो वो कुछ महसूस नहीं कर सकती, है ना? अभी आप एक बहुत बड़ा ढेर हैं, बहुत ही बड़ा ढेर। बहुत सी चीज़ें इकट्ठा कर ली गई हैं जिन्हें आप मैं कहते हैं। शुरुआत आपके भौतिक शरीर से हुई। हालाँकि शरीर को और भी ज्यादा बड़ा किया जा सकता है, लेकिन भौतिक शरीर की कुछ सीमाएँ होती हैं। आप उससे ज्यादा बड़ा, कम से कम आप एक सीमा से ज्यादा इकट्ठा नहीं कर सकते। अगर आप ज्यादा इकट्ठा कर लेते हैं तो इसे लौटाने का समय जल्दी आ जाएगा। हा? कम से कम शरीर की एक सीमा तो है, पर मन की बनावट ऐसी है कि आप बहुत ही बड़ा ढेर इकट्ठा कर सकते हैं और अपने सिर पर इतना बड़ा बोझ उठाए हुए आपको कुछ महसूस नहीं होने वाला, खासकर तब जब आप ये मानने लगें कि जो बोझ आपने उठा रखा है वही आप हैं। आप जितने कम होते जाएँगे आप उतने ही ज्यादा ग्रहणशील होते जाएँगे। आप जितने ज्यादा होते जाएँगे आप उतने ही कम ग्रहणशील होते जाएँगे। दूसरे शब्दों में कहना हो तो सीधी बात यह है कि आप अपने आप से कुछ ज्यादा ही भरे हुए हैं। अगर आप उसे कम करें तो आप कैसे महसूस नहीं करेंगे? आपको महसूस करना ही होगा। मुझे क्या महसूस करना चाहिए? क्या मुझे आपकी आवाज़ सुननी चाहिए? नहीं। अगर आप मेरी आवाज़ सुनना चाहते हैं तो सीडी या किसी चीज़ में सुन लीजिए। अगर आप आवाज़ें सुन रहे हैं तो आपको इलाज की ज़रूरत है। इसका आवाज़ें सुनने से कोई लेना देना नहीं है। दीक्षा के रूप में आपके अंदर जो डाला गया है वो एक जीवित प्रक्रिया है। अगर आप अपने आप से बहुत ज़्यादा भरे ना हो तो जब आप यहाँ बैठते हैं यह लगातार आपके अंदर गूंजती रहेगी, हमेशा। तो जब आपके अंदर एक जीवंत ऊर्जा हो तो आपको बस इसके लिए जगह बनानी होती है। अगर आप जगह बना लेते हैं तो आप इसे नहीं चूकेंगे। अगर आपको सूरज की रोशनी अंदर चाहिए तो किसी बड़ी लड़ाई की जरूरत नहीं है, बस खिड़की खोलनी होगी, है ना? तो बस खुद पर गौर कीजिए और देखिए। हो सकता है कि आप एक बहुत स्मार्ट इंसान हैं, या एक बहुत ताकतवर इंसान हैं, या बहुत खूबसूरत इंसान हैं, या कुछ और। उसे प्लीज कम कीजिए। आप देखेंगे कि आप महसूस करना शुरू कर देंगे। हाँ, या आप एक बहुत अच्छे इंसान हैं, प्लीज उसे कम कीजिए। अच्छे लोग कुछ महसूस नहीं कर पाते, वो बकरियों की तरह बन जाते हैं, क्योंकि वो सोचते रहते हैं कि मैं अच्छा हूं, मैं अच्छा हूं, कैसे? वो ठीक नहीं है, वो ठीक नहीं है, वो ठीक नहीं है, वो ठीक नहीं है। इन सभी लोगों की तुलना में मैं एक बहुत ही अच्छा इंसान हूं। आप अपने आप से बहुत ज्यादा भरे हुए हैं। वो अच्छे हैं, अपने आप से कुछ ज्यादा ही भरे हुए हैं। उसे कम कीजिए। बस ब्रह्मांड में अपनी जगह को समझिए। आप धूल के एक कण की तरह हैं। मान लीजिए, मान लीजिए कल सुबह आप गायब हो गए, इस दुनिया में सब कुछ ठीक ही रहेगा। तो ये बहुत आसान है। बस आप अपने अंदर जागरूकता ले आइए। आप एक काम कीजिए, जब आप सुबह उठते हैं तो आप सबसे पहले क्या करते हैं? आप सुबह उठते ही सबसे पहला काम क्या करते हैं? फोन। आप एक काम कीजिए, आप सुबह उठिए और मुस्कुराइए। किसे देखकर? किसी को नहीं। मुस्कुराना किसी और के बारे में नहीं है। मुस्कान तब आती है जब इसे कुछ खास महसूस होता है, है ना? वरना मुस्कान तब आती है जब आपके अंदर कुछ हो रहा हो, इसलिए नहीं कि कोई आपके सामने आ गया, है ना? तो सुबह उठते ही सबसे पहले मुस्कुराएँ। इसमें बस 20 सेकंड लगेंगे। अगर आप अपने पास बैठे इंसान को देखकर मुस्कुरा नहीं सकते तो बस मुस्कुराइए। दिन शुरू करने का अच्छा तरीका है, है ना? 20 सेकंड्स का क्रैश कोर्स आप खुद को दे सकते हैं, हाँ या ना?